हेलो हाय नमस्कार फ्रेंड, मैं amitkumar और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं advance blogger SEO setting 2021। 100% free unlimited traffic fast rank होगी आपकी वेबसाइट। अगर आप advanced blogger SEO setting सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए। फ्रेंड, अगर आपका ब्लॉगर पे वेबसाइट है और ब्लॉगर का न्यू इंटरफेस जानना चाहते हैं, सेटिंग सीखना चाहते हैं, कैसे सेटिंग किया जाता है ब्लॉगर का SEO setting, तो ये वीडियो देख सकते हैं। जो ब्लॉगर का न्यू इंटरफेस है काफ़ी चेंज हो चुके हैं। अगर आप पुराने ब्लॉगर का ट्यूटोरियल देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएंगे। ब्लॉगर का जो सेटिंग है आप देख सकते हो काफ़ी चेंज हो चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ ब्लॉगर का advanced SEO setting और advanced SEO setting tips. ये वीडियो अगर आप देखते हैं तो आपकी वेबसाइट फास्ट रैंक होगी और अनलिमिटेड ट्रैफिक मिलेंगे, जो 100% फ्री है। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे, थोड़ा भी मिस नहीं करेंगे तो आपकी वेबसाइट पे अनलिमिटेड ट्रैफिक आ सकते हैं फ्रेंड। तो सबसे पहले ब्लॉगिंग से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन जरूर आपको ऑन करना है ताकि ऐसे ही वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास डेमो के लिए एक ब्लॉग है और अगर आप ब्लॉगर को ब्लॉगर डॉट कॉम पे जाएंगे और अपनी वेबसाइट ब्लॉगर पे बनाएं तो लॉगिन करेंगे तो आपका ब्लॉगर का यहाँ पे डेस्क सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद से सबसे पहले जो सेटिंग आता है, आप देखिए सेटिंग पे जाने के बाद से यहाँ पे टाइटल है। तो ये टाइटल आपका क्या है, डोमेन से रिलेटेड। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मेरी वेबसाइट का नाम है allhindimehelp, तो मैं लिखता हूँ ऑल हिंदी ऑल, ठीक है, और ये हमारा टाइटल हो जाएगा allhindimehelp. और जो टैग लाइन है मैं आपको दे देता हूँ यहाँ पे, इंटरनेट की जानकारी ऑनलाइन। आपको अपने ब्लॉगर का एक टाइटल बनाना है, जैसे आप टैग लाइन लिखना है, 100 वर्ड का यहाँ पे लिख सकते हैं, 100 करेक्टर का लिख सकते हैं सॉरी। और यहाँ पे आपको सेव करना है allhindimehelp इंटरनेट की जानकारी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे सेव करने के बाद से उसके नीचे डिस्क्रिप्शन आता है, तो आपको क्या करना है, जो आपका टैग लाइन है उसको कॉपी कर लेना है। अगर आपका यहाँ पे स्पेस ना देंगे तो और भी अच्छा है, क्योंकि आ, मेरा थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस दिक्कत है। आप इस तरह से लिखें और मैं इस टैग लाइन को कॉपी करता हूँ और आपको टैगलाइन, आपका जो टाइटल है, टाइटल के बाद टैगलाइन यूज किए आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में आप अपने ब्लॉग का डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिख सकते हैं, जो कि यहाँ पे ब्लॉगिंग लिखा गया है। यहाँ पे 500 कैरेक्टर का लिख सकते हैं, 500 कैरेक्टर का आप लिख सकते हैं डिस्क्रिप्शन। टाइटल को पेस्ट किए और इस तरह से फिर एक कॉलम लगाएं और यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले ब्लॉगिंग, यहाँ पे कीवर्ड डालते हैं, डिस्क्रिप्शन आप लिख सकते हैं ब्लॉगिंग इन हिंदी SEO Make money online Google AdSense, और यहाँ पे लिख सकते हैं टिप्स एंड ट्रिक्स और आ, पैसे कैसे कमाएं, इस तरह से आप डिस्क्रिप्शन आप लिख सकते हैं एंड मोर इन्फो, ठीक है, ऐसे आप लिख सकते हैं एंड मोर कमाएं, ठीक है। इस तरह से आप डिस्क्रिप्शन लिख लीजिए। इस डिस्क्रिप्शन को आपको कॉपी करना है, अभी मैं आपको बताऊंगा। इसको पहले सेव कर लेना है डिस्क्रिप्शन। और यहाँ पे आप देख सकते हो वन सिक्स फोर एक सौ चौंसठ करेक्टर का हो गया है और मैं 500 करेक्टर का नहीं लिख रहा हूँ, यहाँ पे एक सौ चौंसठ। आपको पूरा भरना नहीं है, मेन कीवर्ड यहाँ पे ब्लॉग का डिस्क्रिप्शन ही लिखना है, सेव करना है। दो कीवर्ड आपको दो जगह डालना है, एक डिस्क्रिप्शन में और फिर मैं आपको बताऊंगा अभी नीचे। उसके बाद से यहाँ पे ब्लॉग लैंग्वेज, और आप यहाँ पे चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। ब्लॉग का पूरा लैंग्वेज हिंदी करना चाहो, जैसे ये सब हिंदी में लिखा हुआ आएगा तो मैं इंग्लिश ही रहने देता हूँ। उसके बाद से adult content, so warning to blog reader, अगर आपका एडल्ट कंटेंट है तो यहाँ पे अपने रीडर को, मतलब जो यूजर पढ़ने आता है उसको वार्निंग देना चाहते हैं तो आप इस टैब पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद से ये फेविकॉन आइकॉन आपने देखा होगा, यहाँ पे ब्लॉगर की जब वेबसाइट बनाते हैं तो ये बी लिखा हुआ आता है, फेविकॉन लोगो, जैसे कि यहाँ पे देखिए फेविकॉन आइकन में यूट्यूब का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आ रहा है। मैं आपको अभी तो हाइड है यहाँ पे, ऑफ सेटिंग पे जाता हूँ। सेटिंग पे जाने के बाद से ये फेविकॉन आइकन आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, जो बी लिखा हुआ आता है ना यहाँ पे ब्लॉगर पे, तो आप यहाँ पे रिमूव कीजिए और अपना फेविकॉन आइकन हंड्रेड के बी का आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, वो हंड्रेड इंटू हंड्रेड करके पिक्सल में आप अपलोड कर दीजिए। यहाँ से सेव कर देना है। ये फेविकॉन आइकॉन होता है, यहाँ से चेंज हो जाएगा। पहले सब कुछ अलग था, अभी पूरा अलग हो गया है। अब यहाँ पे privacy, visual to search engine, अगर आप अपने ब्लॉग को सर्च इंजन में लाना चाहते हो तो यहाँ पे ऑन कर देना। अगर आपका ऑफ है तो फिर आपकी ब्लॉग सर्च इंजन में यहाँ पे नहीं दिखेगी, आप कुछ भी कर रहे हो वो सर्च इंजन में गूगल में सर्च करने पे नहीं दिखेगी। ये सेटिंग इंपॉर्टेंट है, आपको यस करना है, यहाँ पे ऑन कर देना है, तो आपका ब्लॉग जो भी यूजर फाइंड करेगा वो सर्च में जाएंगे, ठीक है। उसके बाद से पब्लिश, यहाँ पे देख सकते हो पब्लिश में सबसे पहले ब्लॉग एड्रेस, तो ब्लॉग एड्रेस का नाम है हिंदी ब्लॉगिंग 2021, ठीक है। तो हिंदी ब्लॉगिंग 2021 डॉट ब्लॉग स्पॉट का ये डोमेन नेम है। अगर मैं यहाँ पे डॉट कॉम लगाता हूँ, allhindimehelp dot com setup करते हैं ब्लॉगर पे, तो ये यहाँ पे जाना होगा, कस्टम डोमेन पे जाना है और यहाँ पे सेटअप करना है। सेटअप करने के लिए मैं आपको बता दूंगा, जैसे कि W W dot free वेब करो कर देते हैं, वेब करो डॉट कॉम, ठीक है। अभी सेव करते हैं तो यहाँ पे एक कोड देगा, इसको आपको पब्लिश करना होगा। देखिए ये कोड है, तो ये सारा कुछ मैं आपको एडवांस सेटिंग अगर आप सीखना चाहते हैं ब्लॉगर का ए टू जेड, तो ये मेरे पास मैं आपको लिस्ट दिखाना चाहूँगा। अगर आप चाहो तो मुझे ईमेल कर सकते हो, मैं वीडियो बना दूंगा। ये देखिए मैं कोर्स पूरा बना के रखा हूँ, अगर आपको चाहिए तो मैं दे दूंगा। ये देखिए पूरा डोमेन सेटअप वगैरह, ये सब फूडर, ये सब मैं अगले मतलब कि यहाँ पे अगर रिक्वेस्ट आती है ज़्यादा तो मैं तुरंत वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा, अपलोडिंग चालू कर दूंगा। तो यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं इसका सेटिंग कस्टम डोमेन नेम का, ठीक है। उसके बाद से एच टी टी पी एस आपको यहाँ पे ऑन कर देना है, जैसे जिसे आपकी वेबसाइट यहाँ पे H T T P S on रहेगा, कनेक्शन इज सिक्योर लिखा हुआ आएगा, वरना रेड कलर का एरर आएंगे और नॉट सिक्योर लिखा हुआ आएगा। ब्लॉग परमिशन में आप देख सकते हो, परमिशन टैब में यहाँ पे ब्लॉग यहाँ पे ब्लॉग एडमिन एंड ऑथर का ऑप्शन है। ऑथर में अभी amitkumar है, जितने भी आपको ऑथर दिखाई देंगे तो यहाँ पे शो होंगे। हो सकता है आपने किसी और को ब्लॉग बनाने के लिए दिया हो और अपना ईमेल आईडी डाल के यहाँ पे ऑथर बना लिया हो, फिर आपको बाद में रिमूव कर दे। तो यहाँ पे परमिशन में आपको चेक करना होगा कि आप खुद ही ऑथर हैं या फिर कोई और है, तो इसको ध्यान दीजिएगा। पेंडिंग ऑथर में अगर आपका कोई पेंडिंग ऑथर है तो यहाँ पे दिखाई देगा। वैसे ही इनवाइट कर सकते हो अपना, किसी को अगर इनवाइट करना है, जैसे कि हमको इनवाइट करना है तो यहाँ पे मेरा ईमेल आईडी डालोगे और सेंड कर दोगे, मेरे पास नोटिफिकेशन आएगा, फिर आप मुझे ऑथर बना दोगे, रीडर बना दोगे, जो भी चीज़ आप बनाना चाहते हो यहाँ से बना सकते हो। अब यहाँ पे देखिए रीडर एक्सेस पब्लिक, यहाँ पे पब्लिक सब कोई पढ़ सकता है आपके ब्लॉग को, प्राइवेट कर सकते हो, कस्टम कर सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे पब्लिक ही ब्लॉग बनाते हैं पढ़ने के लिए दूसरे के लिए, तो यहाँ पे पब्लिक ही रहने दें। बाकी ये सेटिंग जब आप यहाँ पे छोड़ दीजिए इसको, बाकी हाईलाइट नहीं है। जब इनवाइट करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएंगे पेंडिंग का या फिर मोर रीडर का, तो वो सब छोड़ दीजिए। उसके बाद से यहाँ पे पोस्ट है, maximum post show on main page. Main page पे आप कितना पोस्ट शो कराना चाहते हैं, सेवन सिक्स फोर, तो आप यहाँ से शो करेंगे। काफ़ी यूजर का जो ब्लॉग होता है होम पेज पे दो या तीन पोस्ट शो होते हैं, उनको पता नहीं होता है कहाँ से शो कराएं होम पेज पे कितना। तो मैं फाइव पे यहाँ पे कहूँगा फाइव ही रहने दे, क्योंकि लोडिंग में टाइम अगर आप पंद्रह बीस करेंगे तो होम पेज पे ज़्यादा टाइम लगेंगे और आपकी ब्लॉग धीरे धीरे लोड लेगी, तो टाइमिंग आपके बढ़ जाएंगे। उसके बाद से यहाँ पे ये हाईलाइट नहीं है और इसको छोड़ दीजिए। यहाँ पे मैक्सिमम जो है कि पोस्ट यहाँ पे फाइव रख दीजिए। अब यहाँ पे देखिए पोस्ट टेम्पलेट ऑप्शन, ये ऑप्शन यहाँ पे है और पोस्ट टेम्पलेट ऑप्शन इसको छोड़ दीजिए ऐसे ही। इमेज लाइट बॉक्स, इमेज अगर आपकी कोई इमेज, आप इमेज की वेबसाइट बना रहे हैं तो आपको इसको लाइट बॉक्स में एक पॉपअप की तरह ओपन होता है। आपकी जो भी ब्लॉग पे इमेज जो जो ब्लॉग लिखे हैं उस पर इमेज डालेंगे, दस पंद्रह इमेज का कलेक्शन बना दिए तो एक लाइट बॉक्स किस तरह शो होगा, पॉपअप आएंगे, पॉपअप आएंगे, शो होंगे। तो ये एक टैब में ओपन होगा, ऊपर इमेज आएंगे तो उस तरह का ये आपको ऑन रखना है, इसको भी ऑन रखना है आइडियल पैनल को, ठीक है। अब उसके बाद से कमेंट, कमेंट लोकेशन आप देख सकते हो एम्बेड है और फुल यहाँ पे, यहाँ पे फर्स्ट वाले पे आपको रखना है एम्बेडेड, ठीक है। उसके बाद से ये कमेंट का है, आप यहाँ पे कमेंट का, यहाँ पे रीडर कमेंट कैप्चा, आपको कैप्चा देना है तो दे सकते हो, कमेंट करेगा तो कैप्चा फिल करना होगा या नहीं करना होगा, यहाँ से ऑप्शन आप दे सकते हो। कमेंट मैसेज, अगर आप कोई यूजर कमेंट करता है, कस्टम मैसेज देना चाहते हो उसको, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो, मैसेज उसको दे सकते हो। जैसे ही वो आपके ब्लॉग पे कमेंट करे तो ऑटोमेटिक उसको रिप्लाई आएगा। जैसे कि आपको पता होगा व्हाट्सएप में हम ऑटो रिप्लाई का ऑप्शन रखते हैं, वैसे ही उसको यहाँ पे मैसेज ऑटो रिप्लाई का मैसेज आप दे सकते हो। उसके बाद से ईमेल का है, ईमेल आप यहाँ पे पोस्ट ईमेल, आप देखिए यहाँ पे पोस्ट ईमेल आप अपना कस्टम बना सकते हो, विजुअल रख सकते हो, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद से कमेंट नोटिफिकेशन ईमेल, तो यूजर को कमेंट का नोटिफिकेशन ईमेल जाए, ये सब है, ये सब आपको ईमेल वगैरह छोड़ देना है। फॉर्मेटिंग में आपको यहाँ पे टाइम जोन आप देख सकते हो, ये रखना है, आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है इंडिया का, ये कोलकाता, इंडिया कोलकाता देख सकते हो, यहाँ पे सेव कर दो, ठीक है। जनवरी 10 जनवरी को ये वीडियो बना रहे हैं, आप देख सकते हो संडे। ऐसे अगर फॉर्मेट देना चाहते हो किस फॉर्मेट में ब्लॉग को, तो यहाँ पे दे सकते हो। टाइम फॉर्मेट आप देख सकते हो यहाँ पे, जैसे आप देना चाहो एक दस दो हज़ार इक्कीस दस बज के छप्पन मिनट अभी वीडियो बना रहे हैं वही टाइम दिखा रहा है। उसके बाद से ये सेटिंग मेटा मेटा सेटिंग आप देख सकते हो, मेटा टैग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसा कि मैं आपको बताया था। सर्च यहाँ पे सर्च डिस्क्रिप्शन, आपकी ब्लॉग जब सर्च करे कोई allhindimehelp dot com, all Hindi में हेल्प डॉट कॉम, तो ये डिस्क्रिप्शन उसका शो हो, इसके लिए आपको मेटा टैग आपको ऐड करना होगा। और ये कीवर्ड होते हैं बेसिकली, अगर आप दोनों जगह एक ही कीवर्ड डालेंगे तो बहुत ही बेस्ट होगा एसईओ के लिए। और seo tips यही होता है कि आप कीवर्ड को मेंटेन करके रखें अपने ब्लॉग पे, कोई फालतू का कीवर्ड ऐड ना करें और जिससे कि आपको दिक्कत होती है। यहाँ पे सर्च डिस्क्रिप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो 150 करेक्टर का यहाँ पे मेटा डिस्क्रिप्शन आपको ऐड करना है, तो अभी आपको ऐड कर लेना है इस तरह से और आपको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद से आपको करना क्या है, यहाँ पे अभी आपका मेटा डिस्क्रिप्शन सबसे इंपॉर्टेंट है, सेव हो गया। उसके बाद से एरर एंड रीडायरेक्ट, तो यहाँ पे अगर आपकी वेबसाइट पे कोई 404 का एरर आ रहा है, उसको रीडायरेक्ट करना चाहते हैं, कस्टम रीडायरेक्ट पे क्लिक करके तो ऐड पे क्लिक करना है और टू फ्रॉम कहाँ से कहाँ पे भेजना है, टू यहाँ पे रीडायरेक्ट कर दीजिए। और यहाँ पे पूछ रहा है परमानेंटली रीडायरेक्ट करना परमानेंट, तो यहाँ पे यस कर देना, आपको हमेशा के लिए ये रीडायरेक्ट हो जाएंगे यूआरएल।
वैसे ही सेव कर देना है। तो ये रीडायरेक्ट का सारा कुछ देखिए यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, ये देखिए रीडायरेक्ट का ये सेटिंग मैं advanced seo के लिए ही सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए कस्टमाइज Blogger में तो 404 एरर इन Blogger 301 पे रीडायरेक्ट कर सकते हो, होम पेज पे देना चाहो तो दे सकते हो। मतलब कोई एरर है पोस्ट का वो ओपन नहीं हो रहा है, 404 का एरर आ रहा है तो आप उसको होम पेज पे भेज, भेज सकते हो। यहाँ पे होम पेज का यूआरएल डाल सकते हो और भेज सकते हो। तो ये इसका सेटिंग है। उसके बाद से क्राउल क्राउलर एंड इंडेक्सिंग का ऑप्शन है, तो यहाँ पे blogspot.com और फिर सेव करते हैं, ठीक है। अभी आपका ये जो आपका जो यहाँ पे ये कस्टम रोबोट डॉट टी है, ये मैं आपको दे दूंगा, आप कॉपी कर लीजिएगा, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपका सेव हो जाएगा सक्सेसफुली। उसके बाद से आपको यहाँ पे देखिए enable custom robot header tag, इसको ऑन कर लेना है। होम हेड टैग यहाँ पे देखिए ऑल करना है और नो इंडेक्स पे क्लिक करना है। Custom robot tag for home page के लिए है और यहाँ पे देखिए ऑल, नो इंडेक्स और यहाँ पे नो डीप। तो यहाँ पे ये तीन चीज़ें आपको यहाँ पे करना है और फिर आपको सेव कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद से ये आपको archive and search page tag को आपको ऑल, नो इंडेक्स, सेम वही आपको नो स्निपेट यहाँ पे क्लिक करना और सेव कर देना है, ठीक है। उसके बाद से आपको यहाँ पे क्लिक करना है पोस्ट एंड पेज टैग पे और फिर वही सेटिंग करना है यहाँ पे जो मैं सेटिंग किया हूँ आप देख सकते हो और सेव कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद से आपको मेन इंपॉर्टेंट है ये सारा काम करने के बाद से ये क्राउलर और इंडेक्सिंग सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके बाद से एरर एंड रीडायरेक्ट ये दोनों इंपॉर्टेंट है। मेटा डिस्क्रिप्शन, मेटा टैग, ये जितने भी मैं आपको सेटिंग बता रहा हूँ ये आपके ब्लॉग के कीवर्ड से मैच होना चाहिए, तभी आप Blogger का advanced seo कर पाएंगे, अपने ब्लॉग को होम पेज पे टॉप पे लाएंगे, सर्च में लाएंगे। और अगर आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे देखिए ये लिखा है सर्च, गूगल सर्च कंसोल, यहाँ पे आपको वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने का यही फ़ायदा है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो ब्लॉग है वो गूगल में रैंक करेंगी और इससे आपको क्या होगा, जो भी पोस्ट लिखेंगे वो गूगल में अपडेट होते रहेंगे, आपको यूआरएल इंडेक्स नहीं करना पड़ेगा, इंडेक्सिंग होता रहेगा आपके पोस्ट का। तो फ्रेंड मैं ब्लॉग का यूआरएल यहाँ पे कॉपी करता हूँ, उसके बाद से मैं परफॉर्म यहाँ पे आता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ, कंटिन्यू करता हूँ और फिर मैं आपको ये देखिए ऑनरशिप वेरीफाई हो जाता है, क्योंकि आपका Blogger पे वेबसाइट है तो वेरीफाई हो जाता है। फिर साइट मैप पे जाना है और यहाँ पे साइट मैप डॉट एक्स एम एल ठीक है। अब आपको सिंपल सा ब्लॉगर का साइट मैप बनाने के लिए बहुत ही सिंपल सा आसान तरीका है। यहाँ पे देखिए आपका क्लिक हो गया और जो भी यूआरएल है सिक्स यूआरएल है, इंडेक्स आप देख सकते हो सक्सेसफुली। बहुत ही ईजी है। काफ़ी यूजर बोलते हैं ब्लॉगर में साइट मैप का एरर आ रहा है। अभी देखिए ये सारा कुछ हो गया है आपके सामने, ये सारा कुछ हो गया, इंडेक्स हो गया। तो अब मैं इसको क्लोज करता हूँ तो ये आपका हो गया। उसके बाद से मोनिटाइजेशन, मोनिटाइजेशन जैसे ही आपका अगर एडसेंस का अर्निंग होता है, अकाउंट अप्रूवल मिलता है मोनेटाइजेशन ऑप्शन में, तो आपको एक मेरा यहाँ पे मैसेज आएंगे ad dot T X T का, ad dot T X T का मैसेज आएंगे, तो उस फाइल को डाउनलोड करना है कस्टम पे, यहाँ पे डाउनलोड करके और यहाँ पे आपको उस कोड को पेस्ट करना है custom ad dot T X T का। देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे मेरे पास एक गूगल एडसेंस अकाउंट ओपन है और यहाँ पे लिखा है ad dot T X T file issue. तो यहाँ पे आपको फिक्स नाउ पे क्लिक करना है, आपको एक कोड मिलेगा, उस कोड को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लेना है, नोटपैड में ओपन होगा, ठीक है, ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद से मैनेज ब्लॉग, मैनेज ब्लॉग में आपको क्या है, इंपोर्ट कंटेंट, आप अपने ब्लॉग में किसी और ब्लॉग का कंटेंट इंपोर्ट कर सकते हैं, या फिर बैकअप बनाए तो अपना इंपोर्ट कर सकते हैं, यहाँ पे बैकअप बना सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, ऐसे डाउनलोड बैकअप अपना जो भी पोस्ट लिखे हो उसका बैकअप बन जाएगा। उसके बाद से वीडियो फ्रॉम your blog, यहाँ पर अपने ब्लॉग को रिमूव कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। साइड फीड, साइड फीड का जो ऑप्शन है इसको फुल रहने देना है, छोड़ देना है वैसे का वैसे ही कि आपके लिए। फिर जर्नल प्रोफाइल यहाँ पे सेटअप कर सकते हो। ये एक एडवांस सेटिंग है blogger advance setting SEO के लिए मैं आपको बताया हूँ। एसईओ एडवांस का जो सेटिंग मैं आपको बताया हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है ब्लॉगर का advance blogger SEO setting 2021 blogger का जो न्यू इंटरफेस है उसके साथ ब्लॉगर का एडवांस SEO setting कैसे करते हैं इस वीडियो में आप जान गए होंगे। हिंदी वीडियो था और seo tips आप जान गए होंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friend.